हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में स्टूडेंट हम लोग GSVM medical college campus Kanpur से जो भी स्टूडेंट Bsc Nursing के लिए फॉर्म अप्लाई किए थे तो उन सभी स्टूडेंट के लिए ये न्यूज़ है कि आज admit card चार बजे से इवनिंग में डाउनलोड होने लगा। तो आप लोग प्लीज़ कैफ़े पे जाएं, वहां पे अपना जो पासवर्ड आपके पास मिला है उस पासवर्ड के साथ आप लोग admit card download कर सकते हैं। ये देख लीजिए, कॉलेज ऑफ नर्सिंग कानपुर में संचालित Bsc Nursing चार वर्षीय पाठ्यक्रम शैक्षणिक सत्र टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन की प्रवेश परीक्षा दिनांक 27 को प्रस्तावित थी, जो कारणों से स्थगित कर दी गई थी। तो ये देख लीजिए, न्यू डेट दिया गया था admit card का, न्यू डेट ग्यारह दस टू थाउजेंड ट्वेंटी को आना था, तो ये अभी शाम को चार बजे से डाउनलोड होने लगा है। तो आप लोग कैफ़े से डाउनलोड जाके करा सकते हैं, और एकदम अच्छे से, कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से आप कैफ़े से करा सकते हैं। admit card download होने लगा है। और एग्जामिनेशन जो डेट है वो अट्ठारह ही अक्टूबर है, तो वो आप लोग कानपुर नगर में होगा एग्ज़ाम, वहाँ आप लोग को जाना पड़ेगा एग्ज़ाम देने। तो कानपुर में ओनली सेंटर बनाए गए हैं। तो अट्ठारह तारीख को एग्ज़ाम है। और जिस भी स्टूडेंट को Bsc Nursing का एग्ज़ाम अच्छे से देना है तो मेरे चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के काफ़ी क्वेश्चन मैं करा दिया हूँ, तो अभी आप रिवीजन कर सकते हैं। प्लेलिस्ट बनी है, प्लेलिस्ट में जाने के बाद आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के सभी टॉपिक एकदम क्लियर कर सकते हैं। तो आप अभी आपको फास्ट रिवीजन करना है तो मेरे चैनल पे फास्ट रिवीजन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी चल रहे हैं, जो कि मैं बहुत तेज़ी से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रहा हूं। तो आप लोग हेल्प, आप लोग के लिए वेरी हेल्पफुल वीडियो भी बनना है, तो आप लोग और जिस भी आप लोग कंप्लीट वीडियो देखा करिए, और जो भी क्वेश्चन ना समझ में आए आप लोग व्हाट्सअप नंबर पे पूछ सकते हैं। तो चल और स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट को नर्सिंग, पैरा और फार्मेसी के degree and diploma course government college से करने हैं, सैफई इटावा से करने हैं, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए मेरे ही चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन मैं करा चुका हूं और अभी क्वेश्चन कराऊंगा और कॉन्सेप्ट भी कराऊंगा। तो स्टूडेंट आप लोग वहां से देख सकते हैं, और जिस भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत हो तो वो व्हाट्सएप नंबर पे क्यूरी पूछ सकता है। तो आप लोग admit card GSVM medical college के लिए जो भी Bsc Nursing के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं, तो उन सभी स्टूडेंट को फॉर्म अभी admit card download कर लें। admit card download करने के बाद ये भी क्लियर कर सकते हैं कि अगर कहीं भी कानपुर में उनका एंट्रेंस एग्ज़ाम जो 18 अक्टूबर को होगा, कहीं भी सेंटर जाता हो तो वो हमसे संपर्क कर सकते हैं कि मतलब कैसे क्या करें, कहाँ पे है, ये सब हमें पता है, तो आप लोग ये भी हमसे पूछ सकते हैं। तो स्टूडेंट या आप लोग चलिए, अभी बी एच यू का बाकी है Bsc Nursing का एग्ज़ाम, तो बी एच यू के लिए मैं भी ये क्वेश्चन करा रहा हूँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वहाँ भी मेरे चैनल पे क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। और जिस भी स्टूडेंट को gsvm के लिए, तो gsvm के लिए तो आप फास्ट रिवीजन कराऊँ तो सभी क्वेश्चन आप लोग को देख के ही जाना है। देख के अगर क्वेश्चन जा रहे हैं तो ये समझिए कि जो सही करने का रेशियो आपका क्वेश्चन का नंबर होगा वो एकदम सेवर जान के चलिए, आप काफ़ी क्वेश्चन सही करेंगे। स्टूडेंट ये भी स्टूडेंट अभी पूछेंगे, फ़ोन कर करके पूछेंगे कि कितना नंबर चाहिए सिलेक्शन के लिए। तो स्टूडेंट अगर कोई जनरल स्टूडेंट है तो ये समझिए उसका सत्तर प्लस क्वेश्चन सही होना है, सही करना है। और अगर वो ओबीसी का है तो आप सत्तर से दो तीन नंबर कम कर दीजिए, मीन्स मान के चलिए पैंसठ टू सत्तर करिए इसमें, तो आपका सिलेक्शन होने के चांस है। और अगर एस सी एस टी का हो, एस सी या एस टी का हो, तो उन स्टूडेंट को लगभग ये समझिए कि सिक्सटी क्वेश्चन सही करना है, सिक्सटी या fifty five to sixty question सही करने, सिक्सटी क्वेश्चन मान के चलिए। तो ये रेशियो आपका एकदम क्लियर होना चाहिए। अगर ये रेशियो आप बना के चलेंगे तो ये समझिए कि सिलेक्शन के आप करीब रहेंगे, सिलेक्शन होने के चांस रहेंगे। तो स्टूडेंट इतने क्वेश्चन आप लोग को सही करना है। और स्टूडेंट ये भी समझ लीजिए कि फिजिक्स में बायोलॉजी और केमिस्ट्री और वहाँ पे इंग्लिश भी पूछी जाएगी। तो इंग्लिश में कितने क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश में जो है, इंग्लिश में आने का, इंग्लिश में ट्वेंटी क्वेश्चन आएगा, फिजिक्स में ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे और बायोलॉजी में कितने क्वेश्चन रहेंगे, केमिस्ट्री में भी ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे और बायोलॉजी में फोर्टी क्वेश्चन रहेंगे। तो ये देख लिए चालीस दूना अस्सी, बीस सौ, टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे, विदाउट माइनस मार्किंग रहेगा, कोई भी माइनस मार्किंग नहीं है। आप लोग को सभी क्वेश्चन सही करने हैं। तो सही करने सभी क्वेश्चन, अभी आपको तुक्का भी लगाना, मान लीजिए कोई क्वेश्चन एकदम नहीं आ रहा है, कॉन्सेप्ट से एकदम बाहर है, तब भी आप उस क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आएंगे, आप उसको एकदम टिक करके ही आएंगे। चार ऑप्शन रहेगा, एक ऑप्शन उसमें टिक करके ही आएंगे। तो ये आप लोग को पूरा एकदम कंफर्म हो गया। तो आप भी आप लोग admit card download कर लीजिएगा कल जाके, और admit card देख लीजिएगा कि कहाँ पे मेरा सेंटर है, तो उसी हिसाब से अपना एक दिन पहले निकल जाइए। उसी दिन मत ये मत सोचिएगा कि मैं दूर से हूँ और मुझे सौ किलोमीटर ट्रैवल करना है तो मैं उसी दिन जाऊँगा, ऐसा मत करिएगा। वो शाम को निकल जाइए, सुबह पेपर दीजिएगा। तो अभी दिखा देता हूँ कि किस कितने कितने टाइम से एग्ज़ाम है, ये भी मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। स्टूडेंट ये देख लीजिए आप लोग Bsc Nursing का जो ये admit card आ गया है gsvm medical college का, देख लीजिए इसमें कि दिया गया है एग्ज़ाम टाइम कितना, ट्वेल्व पी एम से लेके थ्री पी एम, मीन्स आप लोग को थ्री थ्री आवर्स का एकदम पेपर है। तो आप लोग को टाइम भी एकदम बहुत बेस्ट टाइम है, सौ क्वेश्चन तीन घंटे का, तो आप लोग एकदम आराम से कर सकते हैं। स्टूडेंट ये भी देख लीजिए रिपोर्टिंग टाइम दस ए एम से शुरू है और गेट क्लोजर टाइम जो है वो ग्यारह पैंतालीस पे गेट क्लोज हो जाएगा। आप लोग का बारह बजे से एकदम एग्ज़ाम जो होता है शुरू हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस साढ़े दस, तो आप लोग को दस बजे एग्ज़ाम सेंटर पे आप लोग को एकदम पहुंच जाना है। ये देख लीजिए जिस भी स्टूडेंट ने ये भेजा है उनका कहाँ पे गया है, ये देख लीजिए computer academy Sadhupur one kilometre mile stone of Raita road from Raita road from Chhata mill चौराहा एन एच सीतापुर रोड बक्सी का तालाब लखनऊ। इनका बक्सी का तालाब लखनऊ के कहाँ पे सेंटर गया एग्जामिनेशन सेंटर, तो ये है क्लियर है। आप लोग स्टूडेंट प्लीज़ आप लोग एकदम अच्छे से तैयारी करिए और एग्ज़ाम को अच्छे से दीजिएगा। चलिए स्टूडेंट हम लोग हमारे चैनल पे आप लोग अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए। चलिए थैंक यू स्टूडेंट.